आप देख रहे हैं MP7 News मद्द प्रदेश मैं हूँ इमरान गंदगी वैसे ही फैली थी जैसे बीते दिन डाक्टर के चेमबर में कुछ डाक्टर तो मरीजों का इलाज कर रहे थे लेकिन जिनकी ड्यूटी लगी थी वो चेमबर में ही नहीं बैठे थे और स्वास्थ्य कर्मी भी नदारत दिखे थे अस्पताल में आये ग्रामीन क्षेत्र के मरीज काफी परेशान देखे गए दो घंटे मरीज परेशान रहे लेकिन डाक्टर नहीं मिले वही SDM का कहना है कि कलेक्टर के निदेश पर अस्पताल का निरीक्षन किया था लेकिन यदी व्यवस्थाय नहीं सुधरी तो फिर इसकी जाच करा कर कलेक्टर को कारवाई के लिए लिखा जाएगा छतरपुर से MP7 News के लिए अर्विंद वर्मा लेक्टर का जाओ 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 जो पतरिया का जाओ दो घंटा हुआ फिर समय ऊपर ने चाहिए तिन चारो तरफ भूलाव ने ऐसी खासी बुखा रहे है चापर से नहीं मिली तो जाओ अब देख रहे मिल रहे हैं तो ठीक हो इन तो प्राइब्ट हो जा रहे हैं तो सानुसार जलाश्पतार का निरिक्षन किया गया तो निरिक्षन के दोरान वहां साफ सपाई की व्यवस्ता नहीं थी मतलब साफ सपाई वाली स्तिधी बहुत खड़ा हो तो संबंद में आज भी टील वेटक में सीमों चुसाब कुने करेक्टर महुद ने निर्देश दिये हैं कि साफ सपाई की व्यवस्ता सुनिश्चित करें और इसकी जाच के संबंद म अधिकारी उसका दोड़ा करके और जो भी कमी होगी उनको दुरस्ति है आपके जाने के बाल भी आज भी जो कोई ना ही को डॉक्टरा बैठ है ना कोई बेटर माई से पाईशान हो रहा है आज को आज को संबंद में तो मनीदेश कल में देखा था और अगर ऐसी इस्तिनी बनेगी पुना जांच होगी और जो भी करमचारी अनुपस्तद रहेंगे या जो नहीं आएंगे उनके विर्द्व कारवाई होगी इलेक्टर महुदे को लिखा जाएगा ताया तरीन खबरों के लिए हमारे चैनल को लाइक करें सेर करें और सब्सक्राइब जरूर करें